नमस्कार साथियों, Math Question Solution सीरीज में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। साथियों, मैं आपको बता देता हूं कि हमने इस सीरीज के 200 महत्वपूर्ण प्रश्न सोल्व कर लिए हैं और आज हम इस सीरीज के 30वें भाग में पढ़ने वाले हैं पांच महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि पिछले वर्षों की भर्ती परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। तो साथियों, इस सीरीज से आपको यह इस चीज़ का एहसास होगा कि मैं भर्ती परीक्षाओं में मैथ के किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं और आगे भी इसी तरीके से क्वेश्चन कैसे करवाए जाएंगे और आप उसे कम समय में कैसे सोल्व कर सकते हैं। तो साथियों, आज की सीरीज का हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है? तो साथियों, हमें भिन्न दे रखी है तीन बटे चार, पाँच बटे तीन, तीन बटे दो। लिख लेता हूं मैं, तीन बटे चार, पाँच बटे तीन, तीन बटे दो, चार बटे पाँच और दो बटे तीन में इनमें से सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है? तो इसके मैं आपको दो तरीके बताता हूँ, पहला तथा दूसरा तरीका। पहले तरीके के अंदर हम क्या कर सकते हैं भी, जो हमें भिन्न दे रखी है उन भिन्नों को हम दशमलव संख्या में परिवर्तित कर लेते हैं। जैसे पहली भिन्न हमारे पास तीन बटे चार, तो साथियों तीन में से चार का भाग देंगे तो क्या होगा, पहले लगाएंगे जीरो, मतलब दशमलव लगाएंगे, अब आ जाएगा सात सौ के अट्ठाईस बच गए दो, पाँच सौ के बीस, अर्थात तीन बटे चार का अर्थ है जीरो पॉइंट पचहत्तर या जीरो दशमलव सात पाँच। फिर पाँच बटे तीन इसको डिवाइड करेंगे तो पाँच में तीन का भाग देंगे, तीन एकम तीन, बच गए दो, लगाई दशमलव छः तीन अठारह, फिर बच गए दो, फिर दशमलव छः तीन अठारह, छः तीन अठारह, इस तरीके से इसका आंसर आता रहेगा। उसके बाद में तीन बटे दो, तीन में दो का भाग देंगे तो एक, दो एकम दो बच गया एक, लगाई दशमलव उतारी जीरो, पाँच दुए दस, एक पॉइंट पाँच। उसके बाद के अंदर चार बटे पाँच लगाई दशमलव चालीस, आठ पाँच चालीस। उसके बाद में दो में से तीन का भाग देंगे तो तीन एकम सॉरी बीस, दशमलव लगाने के बाद छः तीन अठारह, फिर छः तीन अठारह, छः तीन अठारह, इस तरीके से इसका मान आता रहेगा। तो साथियों, हमें दशमलव जो भिन्न है उनको दशमलव में परिवर्तित करने के बाद जिसका मान सबसे ज़्यादा आता है वो भिन्न कौन सी रहेगी, सबसे बड़ी भिन्न रहेगी। तो यहाँ पे पाँच बटे तीन का मान एक पॉइंट छः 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 आ रहा है, तो यह सबसे बड़ी भिन्न है। दूसरा महत्वपूर्ण तरीका मैं आपको ये बता देता हूँ साथियों कि हमें एक भिन्न के दो भाग होते हैं, एक तो होता है अंश, दूसरा होता है हर। तो हम क्या लेते हैं, जो प्रत्येक भिन्न दे रखी है उनमें से जो हर है उनका लघुत्तम ले लेते हैं। चार, तीन, दो, पाँच और तीन का लघुत्तम कितना आएगा, साठ LCM आ जाता है। हर काल LCM लेने के बाद फिर हम क्या करते हैं, सबसे पहला भाग तीन बटे चार गुणा में साठ, पंद्रह चौके साठ, पंद्रह तीन पैंतालीस। उसके बाद में पाँच बटे तीन गुणा में साठ, बीतीय साठ और बी पंजू सौ। उसके बाद में तीन बटे दो गुणा में साठ, जो लघुत्तम है उसको गुणा करते जाएंगे, तीस दुए साठ और तीस तीय नब्बे। उसके बाद में चार बटे पाँच गुणा में साठ, बारह पाँच साठ और बारह चौके अड़तालीस, और इस तरीके से आप कर लेते हो। इसमें सबसे बड़ी भिन्न कौन सी होगी, पाँच बटे तीन सबसे बड़ी भिन्न होगी, तो ये हमारा सही आंसर आ जाएगा। उसके बाद में दूसरी सबसे बड़ी भिन्न होगी तीन बटे दो, तीसरी सबसे बड़ी भिन्न कौन सी होगी अड़तालीस, और चौथी पैंतालीस और पांचवी दो बटे तीन हो जाएगी। इस तरीके से आप इस प्रश्न को हल कर सकते हो। सबसे महत्वपूर्ण मैं आपको बता देता हूँ, अगर इस क्वेश्चन में आपको ये ट्रिक याद ना रहे लघुत्तम निकालने वाली, तो आप एक मिनट के अंदर आप सभी जितने भी भिन्न दे रखी है उनको आप क्या कर सकते हो, मतलब दशमलव संख्या के अंदर परिवर्तित कर सकते हो। जो सबसे बड़ी मान आएगा वो सबसे बड़ी भिन्न, सबसे कम मान आएगा वो सबसे छोटी भिन्न हो जाएगी। इसे यहाँ से ये भी पूछा सकता है कि भिन्नों का आरोही तथा अवरोही क्रम लिखो, तो ये भी क्वेश्चन आप इससे सॉल्व कर सकते हो। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। अगला हमारा प्रश्न है एक बटे छः और एक बटे चार के योग में किस भिन्न को घटाया जाना चाहिए ताकि सभी भिन्नों के औसत का मान एक बटे अठारह प्राप्त हो। तो साथियों इस प्रकार के प्रश्न को कैसे हल करोगे? सबसे पहले हमें दिया गया है कि एक बटे छः प्लस में एक बटे चार में किस भिन्न को, यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस, किस भिन्न को घटाया जाए। हम x को मान लेते हैं वह भिन्न कि उनका औसत, औसत कितना है, संख्या कितनी है तीन, कितना आए एक बटे अठारह आ जाए।
आपको यह समझ में आया भी मैंने किस तरीके किया है। इस इन्होंने कहा है एक बटे छः और एक बटे चार के योग में से किन भिन्न को घटाया जाए ताकि वह उनका औसत एक बटे अठारह हो जाए। तो आप इसे सोल्व करोगे तो सबसे पहले हम ऊपर की संख्या को सोल्व करते हैं कि साथियों अब हम इसे इस तरीके से लिख सकते हैं, एक बटे छः प्लस में एक बटे चार माइनस एक्स बराबर तीन बटे अठारह। आप इस तरीके से भी लिख सकते हो। छः चार और एक का लघुत्तम कितना आ जाता है, बारह आ जाता है। जो भाग देंगे छः दुए बारह, दो प्लस में चार तीन बारह प्लस में तीन माइनस बारह एक्स, सॉरी माइनस बारह एक्स आ जाएगा। उसके बाद में हम देखेंगे बराबर तीन बटे अठारह आ गया। अब हम इसे और ज़्यादा सोल्व करते हैं तो साथियों यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा कि तीन दो पाँच माइनस बारह एक्स बराबर हम वज्र गुणा कर लेते हैं, फिर बारह गुणा में तीन बटे अठारह, एक बटे तीन से काटा छः तीन अठारह, फिर काटा छः दो बारह, तो यहाँ पे आ गया पाँच माइनस बारह एक्स बराबर दो। अब हम क्या कर सकते हैं साथियों, हम अब हमें ये करना है कि जो दो का मान है इसे हम क्या कर सकते हैं कि बारह माइनस के बारह एक्स बराबर ये पाँच इधर प्लस का है बराबर के उस साइड जाएगा दो माइनस पाँच, तो हमारे पास क्या आ गया माइनस बारह एक्स बराबर माइनस के तीन बच गया, माइनस से माइनस कट गया तो एक्स का मान आ क्या आ गया तीन बटे बारह, हम काट देंगे एक बटे चार हमारे पास आंसर आ जाएगा जो कि सी ऑप्शन में मिलान कर रहा है। साथियों हमें क्या करना है, ऐसे प्रश्नों के अंदर जो शुरुआती ट्रिक बनती है उस ट्रिक को याद रखना है, उस ट्रिक को क्या करना है, याद रखना है। और याद साथियों आपको मैं बता देता हूँ, सबसे पहला तरीका है कि ये जो औसत है उसको आप तीन से गुणा कर दो, या आप ये कर सकते हो कि तीन बटे अठारह इसका मान आए, या फिर आप ये सकते हो कि एक बटे छः इसका मान आए। भी एक बटे छः प्लस और एक बटे चार के योग में से किस भिन्न को घटाया जाए कि उसका मान एक बटे छः आए, तो आप ये भी क्वेश्चन इस तरीके से कर सकते हो। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। अगला हमारा प्रश्न है साथियों, अगला हमारा प्रश्न है पचास गुणा बयालीस सेंटीमीटर भुजाओं वाले एक आयत के अंदर बनाए जाने वाले सबसे बड़े वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। साथियों हमें क्या करना है, एक आयत बनाना है। आयत भी देखो जिसकी एक भुजा कितनी दे रखी है, बयालीस। ये हो गई बयालीस और ये हो गया पचास। अब सो थोड़ा सा लॉजिक की बात है साथियों कि इसके अंदर एक वर्त बनने वाला है, इसके अंदर एक वर्त बनने वाला है और वर्त कैसा होगा कि उसका जो मान है अर्थात ये सबसे बड़ा वर्त बनने वाला है। लॉजिक है, एक आयत है जिसमें उस, उसकी एक भुजा पचास है और दूसरी बयालीस है और उसके अंदर एक वर्त बनाया है और वर्त जो सबसे बड़ा हो अंदर बनाए जाने वाले सबसे बड़े वर्त का, तो उसका व्यास कितना हो जाएगा साथियों आप बता दो। पचास और बयालीस में से इसका व्यास कौन सा हो जाएगा, व्यास होता है ये, तो इसका व्यास हो जाएगा बयालीस, बयालीस का व्यास हो जाएगा तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी, बयालीस बटे दो बराबर इक्कीस। तो क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, पाई आर स्क्वायर बाईस बटे सात गुणा में इक्कीस गुणा में इक्कीस, सात तीय इक्कीस, बाईस तीय छियासठ गुणा में इक्कीस, इक्कीस छिके तेरह सौ छियासी इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। आगे बात समझ में। चलिए चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। अगला हमारा प्रश्न है, पत्थर के उस स्लैब का आयतन ज्ञात कीजिए जो कि लंबाई आठ मीटर, चौड़ाई चार मीटर और मोटाई जीरो दशमलव पाँच मीटर है। साथ ही हमें क्या दे रखा है, एक पत्थर है, जैसे ये एक पत्थर दे दिया, इस पत्थर की हम बात की जाए तो साथियों इसकी तीन भुजा होगी, अर्थात आप इसकी तुलना किससे कर सकते हो, घनाभ के साथ कर सकते हो, जिसकी लंबाई कितनी दे रखी है, लंबाई आठ मीटर, चौड़ाई इसकी दे रखी है चार मीटर और ऊंचाई या मोटाई दे दी इसकी जीरो पॉइंट पाँच मीटर। तो साथियों यहाँ पे बात की जाए घनाभ, घनाभ का आयतन, तो आयतन क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई। तो लंबाई कितनी है यहाँ पे आठ, चौड़ाई चार और मोटाई या ऊंचाई कितनी है जीरो पॉइंट पाँच। आठ चौके बत्तीस, बत्तीस को जीरो पॉइंट पाँच से गुणा करेंगे अर्थात बत्तीस का आधा कितना हो जाएगा सोलह। तो सोलह मीटर की क्यूब इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, जो कि डी हमारे ऑप्शन में मिल रहा है।
एक पत्थर उस स्लैब का आयतन ज्ञात कीजिए जो कि एक घनाभ की आकृति का है, जिसकी लंबाई आठ मीटर, चौड़ाई चार मीटर और मोटाई पाँच मीटर। अब इसे पट दिशा में रख दिया तो इसकी मोटाई होगी और लट दिशा में अगर रख देता है तो ये उसकी ऊंचाई हो जाती है। तो इसको आयतन क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, और सोलह मीटर इसका आंसर आ जाता है। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। अगला और आज की सीरीज का हमारा अंतिम प्रश्न है कि पहली ग्यारह प्राकृत संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। तो साथियों यहाँ पे पहले मैं बात कर लेता हूँ कि n प्राकृत संख्या, प्राकृत संख्या क्या होती है साथियों, जीरो को छोड़कर, जीरो को छोड़कर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और अनंत तक जो संख्याएं हैं वो क्या होती है, प्राकृत संख्या कहलाती है। प्राकृत संख्याओं का, प्राकृत संख्या का योग का फॉर्मूला क्या है साथियों, एन एन प्लस में एक बटे दो। यहाँ पे एन क्या है, जितनी संख्याएं हैं। साथियों हमें क्या करना है, एन अर्थात ग्यारह, प्रथम ग्यारह, एक से लेकर ग्यारह तक, तो एन कितनी होगी, अंतिम संख्या ग्यारह ब्रैकेट में ग्यारह प्लस में एक बटे दो। तो साथियों यहाँ पे आ गया ग्यारह गुणा में बारह बटे दो, दो से काट दिया छः दो बारह, तो हमारे पास कितना आ गया छियासठ। अब यहाँ पे क्या है साथियों, n प्राकृत संख्याओं का योग आया है कितना, छियासठ है, छियासठ योग आ गया। अब औसत निकालना है, यहाँ पे क्या गई है, पहली प्राकृत संख्याओं का औसत संख्या कितनी है, औसत निकालेंगे तो कुल योग में संख्याओं का भाग दे देंगे, तो औसत हमारे पास क्या आएगा, ग्यारह का भाग देने पर छः, जो कि बी ऑप्शन में मिलान कर रहा है। इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। तो साथियों आज की महत्वपूर्ण क्लास हमारी यहीं समाप्त होती है, जिसमें हमने पांच महत्वपूर्ण प्रश्न गणित के पढ़े हैं। अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और मेरे यूट्यूब चैनल ITI Expert को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही साथियों, धन्यवाद।